दोस्तों नमस्कार, यह है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में आप पढ़ेंगे पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग दो। इसमें उन सभी प्रश्नों को कवर किया गया है जो परीक्षाओं की दृष्टि से सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। दोस्तों ये वीडियो uppcs, ro ARO यानी समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी, खंड शिक्षा अधिकारी, लोअर पीसीएस तथा उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के साथ साथ बैंक, एसएससी, रेलवे तथा शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी टीईटी तथा यूजीसी आदि के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। दोस्तों आप इसका pdf भी डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो environment and ecology part two. दोस्तों आज की वीडियो का पहला प्रश्न है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ग्रीन हाउस गैसों से संबंधित है। दोस्तों क्या हाइड्रोजन और नाइट्रोजन ग्रीन हाउस गैसें हैं? दोस्तों पहला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्या हाइड्रोजन और नाइट्रोजन ग्रीन हाउस गैसें हैं? तो इसका उत्तर है नहीं, हाइड्रोजन और नाइट्रोजन ग्रीन हाउस गैसें नहीं हैं। ग्रीन हाउस गैसों में मुख्य रूप से मीथेन, जलवाष्प और कार्बन डाइऑक्साइड को शामिल किया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रमुख ग्रीन हाउस गैस मीथेन के स्रोत कौन-कौन से हैं? तो दोस्तों ग्रीन हाउस गैस मीथेन एक महत्वपूर्ण ग्रीन हाउस गैस है जो जिसके स्रोत हैं आर्द्रभूमि, समुद्र और समुद्र में पाया जाने वाला हाइड्रेट्स, इसके अलावा धान के खेत, कोयला के खदान और जुगाली करने वाले पालतू पशु, ये सब, अ, ग्रीन हाउस गैस मीथेन के स्रोत माने जाते हैं। यदि आपसे पूछा जाता है कि ग्रीन हाउस गैस मीथेन के प्राकृतिक स्रोत कौन-कौन से हैं, तो उसमें आ जाएगा आर्द्र भूमियाँ यानी वेटलैंड्स, समुद्र और हाइड्रेट्स, ये सभी मीथेन के प्रमुख प्राकृतिक स्रोत हैं। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, कार्बन उत्सर्जन को कम करने के लिए कार्बन क्रेडिट प्रणाली किस सम्मेलन के तहत लागू की गई थी? बहुत ही महत्वपूर्ण है, कार्बन उत्सर्जन को कम करने के लिए कार्बन क्रेडिट सिस्टम किस सम्मेलन के तहत लागू किया गया था? तो ये है क्योटो प्रोटोकॉल। क्योटो प्रोटोकॉल के अंतर्गत दोस्तों कार्बन क्रेडिट सिस्टम लागू किया गया था। तो याद रखिएगा, कार्बन क्रेडिट प्रणाली या कार्बन क्रेडिट की अवधारणा क्योटो प्रोटोकॉल के तहत लागू किया गया था।
अगला प्रश्न है, भारत की जलवायु परिवर्तन पर प्रथम राष्ट्रीय क्रिया योजना यानी फर्स्ट नेशनल एक्शन प्लान कब प्रकाशित हुआ था? क्लाइमेट चेंज पर, जो कि भारत द्वारा क्लाइमेट चेंज पर प्रथम नेशनल एक्शन प्लान कब प्रकाशित हुआ था? तो ये है वर्ष 2008 में भारत में जलवायु परिवर्तन पर प्रथम राष्ट्रीय क्रिया योजना प्रकाशित हुई थी। अगला प्रश्न है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल दोस्तों किससे संबंधित है? ये ओजोन परत संरक्षण से संबंधित है। 16 सितंबर उन्नीस सौ सत्तासी को मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल अपनाया गया था और इसी उपलक्ष्य में 16 सितंबर को विश्व ओजोन संरक्षण दिवस भी मनाया जाता है। दोस्तों मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो है वो 1 जनवरी उन्नीस सौ नवासी से प्रभावित हुआ था, हालांकि इसको 16 सितंबर उन्नीस सौ सत्तासी को अपनाया गया था। तो याद रखिएगा मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का संबंध ओजोन परत के संरक्षण से है। अगला प्रश्न है, ओजोन परत संरक्षण में उत्तरदायी अस्थायी यौगिक जो वायुमंडल में 80 से 100 वर्षों तक बना रह सकता है। तो ओजोन परत के लिए नुकसानदेह जो सबसे महत्वपूर्ण यौगिक माना जाता है उसे सीएफसी या क्लोरोफ्लोरोकार्बन कहा जाता है। ये कार्बन और फ्लोराइड श्रृंखला के यौगिक होते हैं। इन्हें ओजोन परत के क्षरण में सर्वाधिक उत्तरदायी माना जाता है और ये इतने अस्थायी होते हैं कि वायुमंडल में 80 से 100 वर्षों तक बने रहते हैं। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय वन नीति यानी नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी के तहत भारत में उपयुक्त पारिस्थितिकी संतुलन बनाए रखने के लिए कितना प्रतिशत वनाच्छादन का लक्ष्य रखा गया है? तो राष्ट्रीय वन नीति के अंतर्गत दोस्तों भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल के एक तिहाई क्षेत्र पे वनाच्छादन का लक्ष्य रखा गया है, एक तिहाई यानी तैंतीस प्रतिशत। तो राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार पारिस्थितिकी संतुलन के लिए एक तिहाई वन क्षेत्र या वनाच्छादन होना आवश्यक है। अगला प्रश्न है, वन्य जीवों की तस्करी, अवैध शिकार द्वारा उनकी रक्षा करना तथा वन्य जीवों की सुरक्षा के लिए भारत सरकार द्वारा कौन सा अधिनियम पारित किया गया? तो वन्य जीवों की तस्करी और अवैध व्यापार को रोकने के लिए भारत सरकार द्वारा वन्य जीव अधिनियम यानी वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर पारित किया गया था, जिसके अंतर्गत प्रमुख वन्य जीवों की तस्करी, उनके अवैध शिकार और व्यापार पे प्रतिबंध लगाया गया। इसका नाम वन्य जीव अधिनियम है या वन्य जीव संरक्षण अधिनियम है। अगला प्रश्न है दोस्तों, सत्यमंगलम वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? सत्यमंगलम वन्य जीव अभ्यारण्य तमिलनाडु में स्थित है। दोस्तों सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व भी घोषित किया गया है, तो याद रखिएगा सत्यमंगलम वन्यजीव अभ्यारण्य तमिलनाडु में स्थित है और यह एक टाइगर रिजर्व भी है।
अगला प्रश्न, आयुर्वेद एवं सिद्धा दवाइयों को बनाने के लिए तथा पूजा सामग्री के निर्माण में कौन सा जो वनस्पति है या कौन सा पौधा पेड़ प्रयुक्त होता है? तो ये है रेड सैंडर्स। रेड सैंडर्स जिसे लाल चंदन भी कहा जाता है, आयुर्वेद एवं सिद्धा दवाइयों तथा सौंदर्य प्रसाधन और पूजा सामग्री के निर्माण में लाल चंदन का प्रयोग किया जाता है। और ये लाल चंदन मुख्य रूप से आंध्र प्रदेश और शेषाचलम पर्वत श्रेणियों में पाया जाता है। ये प्रारंभ में तो सफ़ेद कलर का काष्ठ होता है, लेकिन बाद में लाल रंग का चिपचिपा द्रव स्रावित होता है, जिसके कारण इसका लाल, इसका रंग लाल हो जाता है। इसे रेड सैंडर्स, लाल या रक्त चंदन कहा जाता है। अगला प्रश्न है, मरुस्थलीकरण को रोकने के लिए संयुक्त राष्ट्र अभिसमय कब पारित किया गया? यानी कन्वेंशन ऑफ जो मरुस्थलीकरण या मरुभूमि विकास को रोकने के लिए संयुक्त राष्ट्र का कन्वेंशन कब पारित किया गया? वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में। वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में संयुक्त राष्ट्र द्वारा मरुस्थलीकरण को रोकने के लिए संयुक्त राष्ट्र अभिसमय पारित किया गया। अगला प्रश्न है दोस्तों, वन ह्रास के प्रमुख कारणों में कौन-कौन शामिल हैं? तो वन ह्रास के लिए सर्वाधिक उत्तरदायी औद्योगिकरण और दूसरे स्थान पर नगरीकरण है। तो औद्योगिकरण और नगरीकरण से सर्वाधिक मात्रा में वनों का विनाश या ह्रास हुआ है, क्योंकि औद्योगिकरण के फलस्वरूप साफ सुथरी जमीन चाहिए होती है, उसके लिए वनों की कटाई होती है। इसके अलावा नगरीकरण या बड़े-बड़े नगरों को बसाने के लिए भी वनों को काटना जरूरी हो जाता है। इसलिए औद्योगिकरण और नगरीकरण के फलस्वरूप सर्वाधिक वन ह्रास हुआ है। अगला प्रश्न है, मुख्य रूप से कच्छ यानी गुजरात में पाए जाने वाले खाराई ऊँट जो कि संकटा संकटापन्न प्रजाति के रूप में घोषित हैं, इनका प्रमुख आहार क्या होता है? तो खाराई ऊँट ये मैंग्रोव की चराई पर निर्भर करते हैं। मैंग्रोव की चराई करके ये ऊँट मुख्य रूप से अपना जीवन यापन करते हैं और ये कच्छ में पाए जाते हैं। इन्हें खाराई, खारा पानी से संबंधित खाराई ऊँट कहा जाता है और ये समुद्र में तीन चार किलोमीटर तक आसानी से तैर भी सकते हैं। अगला एक प्रश्न है, महत्वपूर्ण है दोस्तों, सिरोही राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? बहुत ही महत्वपूर्ण है। सिरोही राष्ट्रीय उद्यान मणिपुर में स्थित है। मणिपुर सिरोही राष्ट्रीय उद्यान। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत का राष्ट्रीय जैविक उद्यान कहाँ स्थित है? भारत का राष्ट्रीय जैविक उद्यान दोस्तों नई दिल्ली में स्थित है। अगला प्रश्न है, यूनेस्को द्वारा मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम यानी M A B man and biosphere programme कब प्रारंभ किया गया था? तो वर्ष 1971 में यूनेस्को द्वारा मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम प्रारंभ किया गया था।
एक प्रश्न है दोस्तों, हाइड्रोजन को भविष्य का ईंधन भी कहा जाता है क्योंकि ये सबसे सस्ता, सुलभ और अत्यधिक ज्वलनशील और अत्यधिक कैलोरी मान तथा अत्यधिक ऊर्जा उत्पन्न करने वाला ईंधन है, इसलिए इसे भविष्य का ईंधन कहा जाता है। प्रश्न ये है कि भविष्य के ईंधन के रूप में किसके दोहन और महत्व के लिए एक विशेषीकृत ऊर्जा बोर्ड की स्थापना की गई है? तो ये है दोस्तों राष्ट्रीय हाइड्रोजन बोर्ड। राष्ट्रीय हाइड्रोजन बोर्ड की स्थापना इसलिए की गई है क्योंकि हाइड्रोजन के दोहन और उसके प्रयोग के लिए शोध कार्य किया जा सके कि किस प्रकार से हाइड्रोजन को आसानी से ईंधन के रूप में प्रयोग किया जा सकता है। अगला प्रश्न है, ऐसे प्रदूषक जो सूक्ष्म जीवों या प्रकृति में सरल रहित तत्वों के रूप में विघटित कर दिए जाते हैं। तो कुल मिलाकर ऐसे प्रदूषक जो कुछ जीवाणुओं के द्वारा, सूक्ष्म जीवों द्वारा या जीवाणुओं द्वारा सरल होने वाले यौगिकों में या नुकसान रहित तत्वों में विघटित कर दिए जाते हैं, इन्हें जैव अपघटनीय या जैव विघटित प्रदूषक कहा जाता है। अगला प्रश्न है, प्रकाश रासायनिक धूम कोहरा बनने के लिए उत्तरदायी यौगिक कौन-कौन से हैं? तो प्रकाश रासायनिक धूम कोहरा बनने के लिए उत्तरदायी यौगिक हैं ozone, nitrogen dioxide, peroxy acetyl nitrate और ये सूर्य के प्रकाश की अभिक्रिया द्वारा प्रकाश रासायनिक धूम कोहरा बनाने के लिए उत्तरदायी हैं। प्रकाश रासायनिक धूम कोहरा बहुत ही नुकसानदेह होता है। श्वसन संबंधी व्याधियां, इसके अलावा दमा आदि के मरीजों के लिए बहुत ही नुकसानदेह होता है। अगला प्रश्न है, मोटर कार एवं ऑटोमोबाइल्स में अधूरे दहन के कारण कौन सी गैस बनती है? तो मोटर कार एवं ऑटोमोबाइल्स में अधूरे दहन के कारण कार्बन मोनोऑक्साइड गैस बनती है। कार्बन मोनोऑक्साइड रक्त धारा को दुष्प्रभावित कर मनुष्य के मौत का कारण बनती है और ये मनुष्य में हीमोग्लोबिन में ऑक्सीजन की तुलना में अत्यधिक तेजी से घुल जाती है और श्वसन क्रिया को बाधित कर देती है, जिसके कारण मनुष्य की मृत्यु हो जाती है। तो प्रश्न था, मोटर कार एवं ऑटोमोबाइल में अधूरे दहन के कारण कार्बन मोनोऑक्साइड गैस बनती है। अगला प्रश्न और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है दोस्तों, अम्ल वर्षा के लिए उत्तरदायी गैसें कौन-कौन सी हैं? तो नाइट्रस ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड ये एसिड रेन के लिए सबसे उत्तरदायी गैसें हैं। नाइट्रस ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड। नाइट्रस ऑक्साइड वायुमंडल में उत्पन्न हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से अभिक्रिया करके नाइट्रिक अम्ल और सल्फर डाइऑक्साइड हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से अभिक्रिया करके सल्फ्यूरिक अम्ल में बदल जाती है। और जब इस प्रकार की वर्षा होती है तो ये मुलायम वनस्पतियों, पत्थरों आदि को बहुत नुकसान करती है, जिसे अम्ल वर्षा कहते हैं। अम्ल वर्षा का पीएच मान सेवन से कम होता है दोस्तों।
तो ये था आज का वीडियो पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी से संबंधित प्रमुख प्रश्नों को इसमें शामिल किया गया, जो विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिए ताकि पूरे आत्मविश्वास के साथ परीक्षा में इनको सही सही अटेम्प्ट कर सकें। दोस्तों, वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब अवश्य करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।